हेलो मेरे यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? आई होप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो Kitchen Magic by Sushma में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बहुत ही अमेजिंग रेसिपी लेकर आए हैं आप लोगों के लिए। आटे और नारियल का कुकीज बनाने वाले हैं। तो आप बोलेंगे इसमें नया क्या है? आटे का तो वैसे भी खजूर कुकीज हम लोग बनाते ही रहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। आज कुछ स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है ये नारियल, सूखा नारियल है, नारियल गरी जो आता है वो नारियल लेना है। तो मैंने एक गरी लिया है। तो इसमें नारियल का बुरादा बिल्कुल भी लेना नहीं है, यही सूखा नारियल ही लेना है। और छोटा छोटा पीस में हम कट कर लेंगे। तो एक कटोरी नारियल लिए हैं तो एक कटोरी हम चीनी डालेंगे। तो फ्रेंड्स ये स्पेशल बहुत ही होने वाली है रेसिपी, तो एंड तक ज़रूर बने रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा। और डालेंगे एक चम्मच सौंफ और चार हरी इलायची, छोटा इलायची जिसको बोलते हैं। तो मैंने दो दिखाया है, मुझे कम लगा तो दो मैंने और डाला है। तो इस रेसिपी में मेजरमेंट का बहुत ही ध्यान रखना है, नहीं तो ये अच्छा नहीं बनेगा, बिगड़ जाएगा। तो देखिए इन चारों को हमें अच्छे से ग्राइंड कर लेना है, एकदम से पतला करके हमें पीस लेना है। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी ना बहुत ही यूनिक है, ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और एकदम खास्ता कुकीज बनता है। आप लोग ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग मेरे पेज पे नए जुड़े हैं तो फटाक से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस नीचे आपके एक बटन है वाइट वाला, उस पर टच करना है। और अगर आप पहले से मेरे साथ जुड़े हैं तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। और Facebook इंस्टा से अगर देख रहे हैं तो ज़रूर फॉलो कीजिएगा, ताकि मेरे हर रेसिपी का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचता रहे और आप लोग भी अच्छा स्वादिष्ट रेसिपी का आनंद उठाएं। Thank you. तो देखिए अब हम ले लेंगे एक बड़ा बॉल ले लेंगे, उसमें डालेंगे दो कटोरी आटा। आप मैदा भी ले सकते हो, लेकिन आटा ना हेल्दी ऑप्शन है तो आटा ही लीजिएगा। और डालेंगे आधा कटोरी सूजी और छोटा चम्मच से तीन चम्मच घी और एक चम्मच फ्रेश मलाई, ये घर का फ्रेश मलाई है। तो घी ना ज़्यादा मत लीजिएगा, क्योंकि नारियल में भी थोड़ा तेल की मात्रा होती है, तो ज़्यादा घी लेंगे तो अपना कुकीज़ जो है ना वो बिखर जाएगा। इसलिए घी मेजरमेंट के हिसाब से जैसे हम दिखा रहे हैं वैसे ही इस रेसिपी में आप लोग फॉलो कीजिएगा। अब जो हम नारियल और चीनी का पाउडर बना के रखे हैं वो इन आटे में डाल देंगे और हल्के हाथों से दो से तीन मिनट तक हमें इसे मिलाना है। अभी आप जितने अच्छे से इन्हें मिलाओगे तो वो उतना ही ज़्यादा खास्ता होने वाली है। तो देखिए जब ऐसे मुट्ठी बन जाए तो इसका मतलब है जो अपना जो आटा है वो बिल्कुल तैयार है।
तो देखिए हम दिखा रहे हैं। तो ऐसे जब हो जाए तो मतलब समझ लीजिए ये एकदम परफेक्ट है। तो इससे ज़्यादा नहीं हमें घी डालना है और अगर आपका ऐसा नहीं बन रहा है तो आप थोड़ा और घी डाल सकते हैं। तो अब हम ये आटा जो गूँथेंगे वो दूध में गूँथेंगे, पानी में नहीं गूँथना है, दूध में ही हमें ये आटा बनाना है। तो आटा का डो हम तैयार करेंगे, आटा के जैसे नहीं, उससे थोड़ा सख्त रखेंगे। तो देखिए थोड़ा थोड़ा डाल के हम आटा को अच्छे से मिला लेंगे। तो देखिए बिना बेकिंग पाउडर, बिना बेकिंग सोडा का इतना परफेक्ट खास्ता कुकीज़ बनेगी, आप बिलीव नहीं कर पाओगे। और हेल्थ के लिए वैसे भी अगर आप ज़्यादातर ये सब बनाते हैं तो बिना बेकिंग पाउडर के घी में भी बनाएँगे ना तो बहुत ही ज़्यादा खास्ता होता है, अमेजिंग टेस्ट आता है। तो अब छोटा लोई काट के हम इन्हें कुकीज़ के लिए तैयार करेंगे। तो उससे पहले तेल गरम करने के लिए चढ़ा देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोग कहाँ से ये वीडियो देख रहे हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप लोगों को मेरे वीडियो में रेसिपी में क्या अच्छा लगता है, क्या सही नहीं लगता है, वो भी कमेंट में बताइएगा, ताकि मुझे दूसरे वीडियो बनाने में थोड़ा हेल्प मिले। जो अच्छा नहीं लगता है वो भी आप लोग बताओगे तो थोड़ा मेरे लिए अच्छा रहेगा, आसानी हो जाएगी आगे की रेसिपी बनाने में। तो देखिए आटे को हम दो तीन लोई में बना लेंगे और अच्छे से मिलाते हुए इन्हें ना थोड़ा रोटी के जैसे नहीं बेलना है, एकदम मोटा ना हम देखिए हम जैसे दिखा रहे हैं वैसे ही बना लेना है। तो शेप तो आप जिस भी शेप में बनाना चाहो उस शेप में आप बना सकते हो। तो हम आज कुछ अलग शेप में बना रहे हैं। तो देखिए ऐसे हम बेलन से थोड़ा पतला कर लेंगे, ज़्यादा नहीं। और चारों साइड से फट रहा है तो कोई बात नहीं, क्योंकि हमने सख्त आटा रखा है तो ये तो ऐसे होगा ही। अब इन्हें छोटे डिब्बी से या गिलास से, कटोरी से, आप किसी भी चीज़ से कट कर सकते हो। ऐसे एक साथ में ही आप ज़्यादातर बना लेंगे। और कुकीज़ जो है वो अपना ये फूल नहीं जाए, इसके लिए हम एक फोक लेंगे और उसके सहायता से देखिए ऐसे पूरा ना ऐसे छेद छेद कर देंगे ताकि तेल जो है ना वो अंदर तक जाए और कुकीज़ ना अंदर तक एकदम से खास्ता बने। तो ये रेसिपी बहुत ही लाजवाब है। मेरे घर में तो मैं बनाई तो चार दिन भी नहीं चला, सब एकदम से सफ़ा चट कर गए। आप लोग भी बनाना, आप लोग के घर में बच्चे बड़े सब इसे बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। और ख़ास कर में इसमें ना ये सूखा नारियल का जो टेस्ट आता है ना वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आता है।
तो देखिए ऐसे ही सारा हम बना के रख लेंगे। और तेल को ज़्यादा एकदम से ज़्यादा गर्म नहीं करना है, तेल थोड़ा मीडियम ही रखेंगे हम, ताकि कुकीज़ जो है अंदर तक एकदम से पक जाए। तो देखिए तेल एकदम से ज़्यादा गर्म नहीं है, हल्का ही गर्म है, फिर हम डाल देंगे। और लौ जो है ना वो मीडियम ही रखा है, मीडियम और हाई करते रहेंगे, लो नहीं करेंगे। और उल्टाते पलटाते हुए हम कुकीज़ को अच्छे से तल लेंगे। तो देखिए जब तक वो हो रहा है दूसरा भी हम बना लिए हैं। सिर्फ दो कटोरी आटा से आप इतना ज़्यादा कुकीज़ बना लोगे, आपको बिलीव नहीं होगा। और थोड़ा लाल करके ही हमें कुकीज़ को पकाना है, ताकि वो जितना आप लाल करोगे ना तो वो खास्ता उतना ज़्यादा होता है। अगर वाइट रह जाएगी तो वो उतना खास्ता नहीं हो पाएगा, तो वो थोड़ा कच्चा रह जाएगा, तो कुरकुरे थोड़ा उतना ज़्यादा नहीं होगा। तो एकदम लाल करके हम इन्हें पका लेंगे। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी आप लोगों को कैसे लगी आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट में। तो ऐसे ही हम सारे कुकीज़ फ्राई कर लेंगे। तो है ना बहुत लाजवाब रेसिपी, आप लोग ज़रूर बताइएगा। और तो और जितना ये ज़्यादा टेस्टी है ना उससे ज़्यादा कहीं हेल्दी है, क्योंकि गेहूँ के आटे और नारियल से हम बनाए हैं और इसमें ज़्यादातर कुछ भी नहीं डाले हैं, सिर्फ घर के बेसिक सामान से ही बनाए हैं। सारा हेल्दी ऑप्शन ही इसमें डाला गया है। तो आप भी बना के देखिएगा, आपके फैमिली में सब बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है, देखने से ही लग रहा होगा आप लोगों को जो थोड़ा खा लें। तो फ्रेंड्स अगर ये रेसिपी थोड़ी भी अच्छी लगी हो आप लोग को तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।